Hello friends, RSSB के लिए डिक्टेशन नंबर 36 स्टार्ट होगा फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। भारतीय संस्कृति में मंगलमय भावनाओं की प्रधानता रही है। इन भावनाओं की अभिव्यक्ति संस्कारों के अलावा अन्य कई रूपों में होती रही है। प्राचीन काल से ही भारतीय संस्कृति में अन्नदान, धनदान आदि के साथ कन्यादान भी प्रमुख माना जाता था। माता पिता अपनी सामर्थ्य के अनुसार कन्या को आभूषण, वस्त्र व आवश्यक वस्तुएँ देते थे, जिससे उसे गृहस्थ जीवन शुरू करने में समुचित सहायता मिल जाती थी। वैदिक काल में दहेज के साथ जो मंगलमय भावना थी, उसका धीरे धीरे लोप होने लगा। शुरू में दहेज स्वैच्छिक था, परंतु मध्यकाल में यह आवश्यक एवं अनिवार्य सा हो गया। फलस्वरूप कन्यादान माता पिता के लिए एक बोझ बन गया। धर्म के ठेकेदारों ने इसको धार्मिक मान्यता प्रदान कर दी। धर्म भीरु जनता के पास कोई विकल्प शेष नहीं रहा। दहेज के इस विकृत रूप से बाल विवाह, अनमेल विवाह और बहु विवाह प्रथाओं का प्रचलन हुआ। वर्तमान काल में दहेज प्रथा ने विकराल रूप धारण कर लिया है और इसके फलस्वरूप नारी समाज के साथ अमानवीय व्यवहार होता है। इससे कन्या का विवाह एक जटिल समस्या बन गई है। माता पिता अपनी सामर्थ्य के अनुसार दहेज देना चाहते हैं, जबकि वर पक्ष वाले मुँह मांगा दहेज लेना चाहते हैं। वे लड़के के जन्म से लेकर शादी तक का पूरा खर्च वसूल करना चाहते हैं। माता पिता दहेज के चक्कर में आजीवन कर्ज के भार में दब जाते हैं। कई बार मुँह मांगे दहेज की व्यवस्था नहीं होने से दूल्हे सहित बारात लौट जाती है। उस समय कन्या के माता पिता, रिश्तेदारों और उस कन्या की क्या दशा होती होगी। इस प्रथा के कारण कन्या व उसके माता पिता को अनेक असह्य यातनाएँ भोगनी पड़ रही है। आज का युवा वर्ग मानवीय दृष्टिकोण अपनाना चाहता है, परंतु कुछ तो अपने लालची माता पिता का विरोध नहीं कर पाते हैं और कुछ लोग शादी का रिश्ता तय करते समय सुधारवादी बनने का ढोंग रचते हैं, परंतु शादी में मनचाहा दहेज नहीं मिलने पर बहू को परेशान करते हैं। उस अनेक यातनाएँ देते हैं, उसे मार डालते हैं, जला देते हैं और आत्महत्या करने को विवश कर देते हैं। नवविवाह विवाहिता ससुराल में जुल्मों का शिकार हो जाती है। भारत सरकार ने सन उन्नीस सौ पिचहत्तर में दहेज उन्मूलन कानून भी बनाया है। कानून के अनुसार दहेज देना व लेना कानूनी अपराध है। सरकार ने दहेज विरोधी कानून को प्रभावी बनाने के लिए एक संसदीय समिति का गठन किया है। सन उन्नीस सौ तिरासी में दहेज से संबंधित कानून को प्रभावी रूप दिया गया है। इसके अनुसार जो दहेज के लालच में युवती को आत्महत्या के लिए विवश करे, उस व्यक्ति को भी दंडित किया जाए। सरकार इस प्रथा के उन्मूलन के लिए सचेष्ट है तथा कुछ सामाजिक संगठन भी इस समस्या के उन्मूलन का प्रयास कर रहे हैं। इस समस्या के कारण नारी समाज पर अत्याचार हो रहे हैं। नव युवतियों के अरमानों को रौंदा जा रहा है। उनको अमानवीय व्यवहार सहन करने पड़ते हैं। अतः समाज में अभिशाप बनी इस प्रथा से नारी को मुक्ति मिले, यह मानवीय दृष्टिकोण नितांत अपेक्षित है। ऐसा क्यों होता है कि हम अपने बारे में इतना कम जानते हैं कि आंतरिक स्वरूप से हमारा संपर्क ही टूट जाता है। आइए एक सरल उदाहरण लेते हैं, जिसका श्रेय मैं डॉक्टर नील वॉरेन को देता हूँ। शनिवार के दिन तीन साल का एक लड़का पास में खेल रहा था, जब उसके डैडी ड्राइववे में कार धो रहे थे। सड़क के पार दो बड़े लड़के खेल रहे थे। छोटे लड़के में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वह उनके पास जाकर साथ खेलने की इच्छा जताए, लेकिन वह लड़का उन्हें प्रभावित करना चाहता था, इसलिए वह अपनी वैगन के साथ करतब दिखाने लगा और परिणाम यह हुआ कि गिर गया। अपनी छिली कोहनियों को देखकर वह रोने लगा। डैडी को थोड़ी शर्म आई कि उनका बेटा इतना फूहड़ है और अब इतना ज़्यादा रो रहा है कि सड़क के पार खेलने वाले बड़े लड़के हंसने लगे हैं। उन्होंने चिढ़कर कहा, रोना धोना बंद करो, तुम्हें खास चोट नहीं लगी है, मर्द बनो। लड़का दुविधा को हल करने की भरपूर कोशिश करता है, मेरा मन रोने का हो रहा है। आज तक जब भी मुझे चोट लगी है, मैं हमेशा रोया हूँ, लेकिन रोने से डैडी नाराज़ हो जाते हैं। बेहतर होगा कि अगली बार मैं न रोऊं। तो अगली बार जब लड़के का मन रोने का होता है तो वह अपने होंठ काटना सीख लेता है। वह इस तरह काम करना सीख लेता है जैसे उसकी भावनाएँ ही न हो। नकारने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। एक छोटी लड़की जब किसी रिश्तेदार के प्रति नापसंदगी दिखाती है या अपने भाई से नफरत करती है तो उसकी माँ उससे कहती है कि इस तरह की भावनाएँ भयंकर हैं। जब उत्साह और रोमांच से भरपूर कोई बच्चा धड़धड़ाता हुआ कमरे में घुसता है तो पिता झल्लाकर डांट देता है, चुप रहो, तुममें क्या गड़बड़ है। इस तरह के संदेश सैकड़ों बार सुनने के बाद बच्चा सीख जाता है कि दुनिया में अच्छी छवि बनाने के लिए अपने सभी आवेगों का इजहार नहीं करना चाहिए और अक्सर अपनी भावनाओं को नज़रअंदाज करना चाहिए। पैरा। हम जिस थाली में खाएँ उसी में छेद करना शुरू कर दे तो यह हमारी सबसे बड़ी नासमझी नहीं होगी तो और क्या होगा। पृथ्वी हमें निस्वार्थ भाव से जीने के लिए सब कुछ देती है, लेकिन हम नासमझी बरतते हुए इसे ही नुकसान पहुंचाते हैं और अपने स्वार्थ के लिए आँखें बंद किए रहते हैं। क्या यह हमारी नासमझी नहीं है? महात्मा गांधी ने पर्यावरण और सतत विकास पर कहा था कि आधुनिक शहरी औद्योगिक सभ्यता में ही उसके विनाश के बीज निहित है। इंसान ने अपने हाथों ही प्रकृति की नाक में दम करके अपने और अन्य प्राणी जाति का विनाश का सामान तैयार कर लिया है। कहने को पृथ्वी की सुरक्षा के लिए पृथ्वी दिवस संपूर्ण विश्व में मनाया जाता है। लेकिन आज जिस तरह पूरा विश्व जिस तरह ग्लोबल वार्मिंग के खतरे से चिंतित है, उसके लिए तो प्रतिदिन ही पृथ्वी दिवस मनाया जाना चाहिए। साथ ही जो लोग पृथ्वी दिवस पर बढ़ रहे प्रदूषण से कुंभकर्णी नींद में सो रहे हैं, उन्हें जगाने के लिए भी यह ज़रूरी है। स्टॉप।